बाई और बेहनों मैं इन दिनों देख रहा हूँ कि कुछ गोर परिवारवादी लोग एक पुरी पार्टी परिवारवादी जनता से लगातार खोखले बाई देख किये जा रहे हैं वो इसी सोच पर चल रहे हैं क्योंकि उनको मालूम है कि उत्तरपदेश की जनता इनके पुराने कारणामों को याद करके फिर से कभी उनको गुषने देने वाली नहीं है उनके नसीब में सत्ता लिखी नहीं है उत्तरपदेश की जनता ने उनको नकार दिया है और इसलिए बड़ बोले वचन देना कुछ भी वचन देना हम ये करेंगे हम वो करेंगे उनका क्या जाता है आना तो है नहीं करना तो है नहीं बोलते जो आप मान के चलिए जब कोई बड़े बड़े बादे करता है ना तो समझ लेना वो खोकले ही होंगे गेर जिम्मेदार ही होंगे और इसलिए मेरे प्यारे भाईयों बेहनों इन लोगों के बहकावे में नहीं आएगा इन लोगों को जब आपने मोका दिया तो इन्होंने क्या किया ये कभी मत भुलिएगा आप याद करिये इन लोगों ने शहरों को 22 गंटे और गावों को 20 गंटे बिजली देने की बात कही थी ऐसे वादे किये थे लेकिन उन्होंने ऐसा पूरे उत्तर प्रदेश में नहीं किया उत्तर प्रदेश को अंधेरे में रखा और किया तो कहां किया अपने परिवार के जिले में किया परिवार वादी सोच बिजली में भी बही पर अटक गई सहारनपुर जैसे बाकी जिले ऐसे ही छोड़ दिये गए ये लोग कभी यूपी के विकास के बारे में गरीबियों के बारे में सोच ही नहीं सकते हैं इन लोगों को गरीब का दर्द ना दिखता है और नहीं वो दुख दर्द को समझ पाते हैं केंदर सरकार जो गर बनाने की योजना चलाती है उसने भी हमारे गरीबोंने भी ये परिवारबादी लोगों की निर्दाइता को जेला है मैं भाईयों बहनों आपको कुछ आकड़े देना चाहता हूँ बताओं क्या मैं आपको कुछ आकड़े बताना चाहता हूँ ये आकड़े सुन करके आप चोंग जाएंगे सिरब इतने आकड़े सुनोगे न तो भी आपको लगेगा हाँ भाजपा की सरकार हमेशा रहनी चाहिए आप सुनिये साथियों जब यहाँ पे ये गोर परिवार वादी लोग सत्ता में थे सिरब परिवार के लिए ही जीने वाले लोग सत्ता में थे तो इन्होंने मैं सिरब यहाँ की लोकल बात करता हूँ बाहर की नहीं करता हूँ ताकि आप चेक कर सकें इन्होंने सहारनपूर के शहरी इलाकों में हमारे इस सहारनपूर के शहरी इलाकों में पांचो गरीबों के लिए घर बनाएंगे ये उन्होंने स्विकृती दी थी कितने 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 सिरब पांचो और इतनी बड़ी बाते करने वाले लोगोंने पांचो घर भी बनानी पाए सिरब दो सो घर बनाएं कितने कितने याने पांचो की बात की और बनाएं कितने अब देखिए दो हजार सत्रा में आपने लोगों के लिए जीने वानी उत्तर प्रदेश का भला करने वाली उत्तर प्रदेश का कल्यान करने के लिए जी जान से जुटी हुई जी उत्तर प्रदेश को गरीबी से बाहर निकालने के लिए काम करने वाली जब योगी जी की सरकार बनाई जो बदलाव आया उसके आंकड़े भी सुनने जैसे हैं मैं बताओं पहले की सरकार ने पांसो का लक्ष रखा सिरफ दो सो कर पाए योगी जी ने क्या किया भायो भनो सहरानपूर शहर की मैं बात कर रहा हूं इकत्तिस हजार कहां पांसो और कहां इकत्तिस हजार गरों को स्विकृति यानि कित्तस हजार गरीप परिवार लगपती बनाने का लक्ष और इन मैं से अठारा हजार का तो काम पुरा कर दिया अब मुझे बताइए भायो पांसो और दोसों के बीच में भी जो लटके पड़े रहते हैं उनकी जरुरत हैं कि इकत्तिस हजार के लोगों की जरुरत है सीधी समय दे भायों काम करने वाली सरकार चाहिए योजनाओ को जमीन पर लागू करने वाली सरकार चाहिए और यही होती है डबल इंजिन की सरकार की ताकार सिर्फ और सिर्फ अपने परिवार की सिवा में लगे रहने वाले लोग अपने परिवार का भ़़ा सोचने वाले लोग गरीब के लिए दलीत पीडीत सोचित वंचित के लिए छोटे किसान के लिए ये कभी भी सोच नहीं सकते काम कभी कर नहीं सकते है